नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम पढ़ेंगे शिक्षक भर्ती से जुड़ा जो सब्जेक्ट है पर्यावरण और सामाजिक अध्ययन, पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन का ये कॉमन topic है और एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। GK के क्वेश्चन इसमें से बहुत बनते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे कि आपको वीडियोस समय पे मिलती रही, उनकी जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड, आज हम पढ़ने वाले हैं इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ, यानी पृथ्वी की संरचना, आंतरिक संरचना किस प्रकार होती है, ठीक है, कौन कौन सी परतें होती हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो थोड़ा सा देख लेते हैं। आधुनिक भूगर्भ शास्त्र ने पृथ्वी की आंतरिक संरचना को तीन परतों में विभाजित किया है। पहली होती है क्रस्ट, हिंदी में इसे भूपटल कहते हैं। दूसरी होती है मेंटल, हिंदी में इसे भूप्रवार कहते हैं। और तीसरी होती है कोर, हिंदी में इसे क्रोड कहते हैं। तो इन तीन हम लेयर्स के बारे में पढ़ेंगे, ये कितनी लंबाई चौड़ाई की है, इनके अंदर क्या-क्या होता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, वीडियो को लास्ट तक देखिए। अब देख लेते हैं इसमें तीन लेयर जो है वो किस तरीके से विभाजित है। तो फ्रेंड ये देखिए थ्री डी स्ट्रक्चर है ये पृथ्वी का आंतरिक संरचना का। तो इसमें मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि जो हम एक और फिगर देखेंगे, ठीक है, ये इनर कोर है, ये आउटर कोर है, ये मेंटल है और बाहर की जो परत होती है वो क्रस्ट होती है, ठीक है। तो अभी जैसे हमने देखा, आप इस थ्री डी इमेज को अपने दिमाग में बैठाइए कि पृथ्वी देखिए अंदर से होती कैसे है। जैसे क्रिकेट की बॉल होती है, ठीक है, तो इस तरीके से अंदर वाला पोर्शन पूरी पृथ्वी का ऐसा है, ऐसा बना है। उसके ऊपर एक और लेयर बनी हुई है, एक और बॉल है, ठीक है, वो इस तरीके उस बॉल के अंदर ये वाली बॉल है, उस बॉल के अंदर फिर बड़ी वाली बॉल के अंदर मेंटल के अंदर ये दोनों बॉल हैं, और फिर ऊपर से बाहरी परतें हैं, यानी स्ट्रक्चर है जिसपे पृथ्वी है, मकान है, खेत हैं और नदियां हैं, ठीक है। तो ये भारी स्ट्रक्चर है। तो ये थ्री डी इमेज आपके दिमाग में रहेगी ज़्यादा दिनों तक और आप डिस्टिंग्विश कर पाओगे कि ऐसा नहीं है कि पहले आपने कोर अंदर थी या बाहर थी, ये आपकी याद रहेगा। जैसे मैं इसको बता देता हूँ और थोड़ा अब हम इन परतों को थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं, इनमें से क्वेश्चन बनते हैं। जैसे ये देखिए कि ये इनर कोर है, ठीक है, पीली वाली, और ये भी जो कोर इसने दिखाई है, ये हमने पहली फिगर में जो देखी थी ये भी पीली ही है, लेकिन इसमें थोड़ा सा कलर इन्होंने चेंज कर दिया क्योंकि टेम्परेचर के हिसाब से। ये भी थोड़ा सा देखिए आप, ये जो है ये वाला पोर पोर्शन जो है अगली जो फिगर है हमें वो नारंगी सा है ये, लेकिन है ये दोनों कोर ही, ठीक है, इनर कोर और आउटर कोर। तो इसको आप इनर और आउटर कोर, ये आउटर कोर है जो अभी हमने देखी आउटर, और ये इनर कोर है, ठीक है। तो इनकी आप लंबाइयाँ देख सकते हो कहाँ कहाँ तक, कितनी दूर तक ये फैली है, ठीक है। कोर, मेंटल, इसे lithosphere, crust plus the upper mantle कहते हैं। अपर मेंटल और क्रस्ट का ये पार्ट है, ठीक है। इस तरीके से ये इस तरह से विभाजन करा गया है मेंटल का, आउटर कोर, इनर कोर, ठीक है, और ऊपर आ गई फिर क्रस्ट हमारी, ठीक है। इनका कलर के हिसाब से जो है डिस्टिंग्विश करना आसान रहता है। अब इनके बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा कि कौन सी।
तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम पढ़ेंगे क्रस्ट के बारे में कि क्रस्ट क्या होती है, ठीक है। इसकी आंतरिक संरचना के बारे में कुछ डिटेल पढ़ते हैं, क्रस्ट पढ़ते हैं सबसे पहले। तो क्रस्ट में आता है, ठीक है, यह है पृथ्वी की सबसे ऊपरी और सबसे पतली परत है। इसकी मोटाई 16 किलोमीटर से 40 किलोमीटर तक है। भूपटल की औसत मोटाई 30 किलोमीटर है। महाद्वीपीय भागों में इसकी मोटाई 40 किलोमीटर तक होती है। यानी क्रस्ट की भी जो लंबाई है वो इस बात पर डिपेंड करती है कि हम महाद्वीप में हैं या जो है महासागर के अंदर हम बात कर रहे हैं, तो पतली या मोटी ये स्थान के हिसाब से होती रहती है। महासागरों के नीचे क्रस्ट की मोटाई 5 से 10 किलोमीटर तक पाई जाती है, देखिए, ठीक है। उसके बाद महाद्वीपीय क्रस्ट ग्रेनाइट और नीस चट्टानों की बनी होती है। ये खास बात है कि क्रस्ट के अंदर किस तरह की चट्टानें होती हैं, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जो महाद्वीपीय क्रस्ट और ग्रेनाइट और नीस चट्टानों से बनी होती है, जिसके ऊपरी अवसादी यानी सेडिमेंट्री चट्टानों की परत पाई जाती है, ठीक है। उसके बाद है महासागरीय ओशनिक जो क्रस्ट होती हैं, बेसाल्ट चट्टानों की बनी होती हैं। तो अगर बात आती है महासागरों की, महासागरों में जो क्रस्ट होती है ओशनिक क्रस्ट, उसमें बेसाल्ट और चट्टान की बनी होती है। ये क्रस्ट और मेंटल का सबसे ऊपरी भाग मिलकर स्थलमंडल बनाते हैं, जिसकी गहराई 100 किलोमीटर तक है। जैसा कि हमने फिगर में देखा था कि टोटल क्रस्ट और मेंटल का जो ऊपर वाला भाग होता है ये टोटल 100 किलोमीटर तक फैला होता है। जैसे कि अभी हमने फिगर में देखा, इसमें ये फिगर थी, तो ऊपरी भाग जो है मेंटल का ये वाला और ये क्रस्ट टोटल 100 किलोमीटर तक फैला होता है, ठीक है। आ, इस तरीके से। अब देखते हैं आगे दूसरी लेयर की खास बात क्या है। अच्छा, अभी इसी में और है क्रस्ट के ही बारे में हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। यह दो भागों में विभक्त होती है, ऊपरी क्रस्ट और निचला क्रस्ट। इन दोनों के बीच में कोनार्ड असंबद्धता पाई जाती है। यानी अगर क्वेश्चन आता है कि ऊपरी क्रस्ट और निचला जो क्रस्ट होता है इन दोनों के बीच में कौन सी असंबद्धता पाई जाती है, तो वो कोनार्ड होता है। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये डिसकंटिन्यूटी होती है, ठीक है। निचले क्रस्ट के बाद मेंटल शुरू हो जाता है, जब नीचे का क्रस्ट आ जाता है तो नीचे से मेंटल शुरू हो जाता है। तो इन दोनों यानी क्रस्ट और मेंटल के बीच एक असंबद्धता पाई जाती है जिसे मोह असंबद्धता कहते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है, मोह संबद्धता, इनके बीच में जो असंबद्धता पाई जाती है उसे मोह कहते हैं। मेंटल, अब मेंटल के बारे में पढ़ते हैं, भूप्रवार, भूप्रवार की खास बातें हैं। मेंटल जो है पृथ्वी की बीच वाली परत होती है, जैसे हमने अभी देखा था मेंटल जिसकी मोटाई 2900 किलोमीटर तक होती है। तो हम इसको एक बार जरा फिगर से देख लेते हैं। बात हो रही है मेंटल की, तो ये जो बीच वाली परत है ये मेंटल है, ये वाली जो पोर्शन है, ठीक है, ये जो है ये वाला पोर्शन जो है ये आ गया, ये हमारा मेंटल है। और इसकी चौड़ाई देखिए कितनी लंबी होती है, 2900 किलोमीटर तक ये फैली होती है। अगर आप इसे नापोगे तो ये 29 किलोमीटर का दायरा तय करती है, ठीक है। और इसमें क्या खास बात होती है देखते हैं। मेंटल उनतीस सौ किलोमीटर होती है तो पढ़ लिया। मेंटल के दो भाग पाए जाते हैं, एक ऊपरी मेंटल और इसकी गहराई 700 किलोमीटर होती है, और जो दूसरी मेंटल है निचली मेंटल, तो इसकी गहराई जो होती है वो 700 किलोमीटर से 2900 किलो 2900 किलोमीटर तक होती है। इन दोनों के बीच रेपटी असंबद्धता पाई जाती है। अब यह है कि जो मेंटल की जो दो लेयर्स होती हैं उनके बीच में कौन सी असंबद्धता, डिसकंटिन्यूटी पाई जाती है, तो उसे कहते हैं फ्रेंड्स रेपटी। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है, इसके बाद कोर शुरू हो जाता है। अंदर वाला पार्ट पोर्शन जो है, अंदर वाली जो बॉल्स हैं आप लोग पीली पीली दिखाई दी थी, वो कोर स्टार्ट हो जाता है। तो मेंटल व कोर के बीच जो असंबद्धता पाई जाती है उसे हम गुटेनबर्ग असंबद्धता कहते हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि मेंटल और कोर के बीच में जो असंबद्धता, डिसकंटिन्यूटी पाई जाती है, मतलब डिसकंटिन्यूटी का मतलब आप इस तरह से समझिए कि ना तो उसे हम कोर कह सकते हैं ना उसे हम मेंटल कह सकते हैं, उनके बीच का जो पोर्शन होता है हम असंबद्धता कहते हैं, उसे गुटन, गुटेनबर्ग नाम है इसका। तो इसको भी देख लेते हैं। जो इनर कोर के हम कोर की बात कर रहे हैं, इसको हम फिगर से देखते हैं तो दिमाग में ज़्यादा दिनों तक रहती है कि जो ये मैं अब मैं बताता हूँ कि असंबद्धता किसे कहते हैं। देखिए ये दोनों कोर हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक का पोर्शन जो है कोर है, और ये वाला पोर्शन जो है हमारा मेंटल का है, ठीक है। तो ये जो है, ये वाला जो डिसकंटिन्यूटी है, यानी जैसे जो लेयर यानी जो बाउंड्री होती है इन दोनों के बीच में, इसे हम डिसकंटिन्यूटी कहते हैं। तो ये ना तो मेंटल में आता है ना आउटर कोर में, दोनों में ही आता है, तो इसे डिसकंटिन्यूटी कहते हैं। ऐसे ही ऊपर क्रस्ट और मेंटल के बीच में ये जो बाउंड्री होगी, ठीक है, जहाँ से ये दोनों अलग होती होंगी, उसे डिसकंटिन्यूटी कहते हैं। तो आप समझ गए होंगे डिसकंटिन्यूटी और इनके नाम क्या क्या है। तो ये इनर कोर आपको दिखाई दे रही है, ये इनर कोर है, ठीक है, और ये आउटर कोर है नारंगी वाली, ठीक है। तो इसके बाद हम देखते हैं कि इनकी खास बातें हम देख रहे थे। कोर की तो हो गई यह डिसकंटिन्यूटी कोर के बीच। अब, अब बात आती है कोर, यह पृथ्वी की सबसे आंतरिक भाग है जो मेंटल के नीचे पृथ्वी के केंद्र पर पाया जाता है। तो ये देखते हैं, ये पृथ्वी के सबसे आंतरिक भाग है जो मेंटल के नीचे पृथ्वी के केंद्र तक पाया जाता है, यानी पृथ्वी के केंद्र तक होता है। इसकी उन गहराई उनतीस सौ किलोमीटर से छह हज़ार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर तक होती है। हम कोड की बात, हिंदी में जो क्रोड होता है, इंग्लिश में कोर, उसकी बात कर रहे हैं। इसकी गहराई उनतीस सौ किलोमीटर से छह हज़ार तीन सौ इकहत्तर होती है, किलोमीटर होती है। कोर दो भागों में बटा होता है, आंतरिक कोर और बाहरी कोर। इन दोनों के बीच जो असंबद्धता पाई जाती है हम उसे लेहमन असंबद्धता कहते हैं। लेहमन हम यानी जो कोर है उसकी जो दो लेयर है, इनर कोर आउटर कोर के बीच में जो बाउंड्री है, उस बाउंड्री वाल को क्या कहते हैं, असंबद्धता, और वो है लेहमैन। तो पृथ्वी के समस्त आयतन वॉल्यूम का जो पाँच प्रतिशत है वो क्रस्ट है, यानी क्रस्ट का जो भाग है पृथ्वी की अगर आयतन में देखें तो मात्र पाँच प्रतिशत का ऊपर का हिस्सा बहुत छोटा सा है। सबसे ज़्यादा जो हिस्सा है वो कवर करता है मेंटल। तो क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना में मेंटल कितने प्रतिशत आयतन घेरता है, तो वो है तिरासी प्रतिशत। और जो कोर होता है, इनर कोर और आउटर कोर मिलकर दोनों सत्रह प्रतिशत आयतन घेरे हुए हैं कुल पृथ्वी का, ठीक है। यानी सबसे बड़ा पार्ट पृथ्वी का क्या है, मेंटल वाली लेयर है। इस, इस तरीके से हमने ये पृथ्वी की आंतरिक संरचना की बेसिक चीज़ें पढ़ ली जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, ठीक है।
अब एक और बात, वीडियो खत्म होने से पहले ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है कि किस परत को और किसी नाम से भी क्या जाना जा सकता है। तो फ्रेंड्स, जो ऑस्ट्रेलिया के भूगोल शास्त्री यानी स्वेज ने पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना को तीन परतों में और बांटा था, ठीक है। इसके अलावा जो हमने अभी पढ़ा वो तो आधुनिक जो भूवैज्ञानिक है उन्होंने हमने जो चीज़ें हमें बताई हैं किस तरह से तीन भागों में बांटा, वो आधुनिक के हिसाब से है। लेकिन एक वैज्ञानिक जो स्वेज ने उन्होंने इस तरीके से भी बांटा था कि पहली लेयर जो क्रस्ट होती है, यानी ऊपर वाली सबसे क्रस्ट भूपरपट्टी ऊपर की जो लेयर होती है सियाल कहते हैं उसे, तो इस परत में जो सिलिका और एल्यूमिनियम होता है इसलिए सियाल, सिलिका पाया जाता है सबसे ऊपर वाली परत में पृथ्वी की, और एल्यूमिनियम, ठीक है, अधिकता, तो सिलिकॉन का एस आई ले लिया और एल्यूमिनियम का ए एल ले लिया, तो इससे बन गया एस आई ए एल यानी सियाल, ठीक है। इस परत की चट्टानों में अम्लता अधिक पाई जाती है। तो अगर क्वेश्चन इस तरीके से भी आता है कि क्रस्ट को, ऊपरी भाग को, भूपरपट्टी को और किस नाम से जाना जा सकता है, या उसमें कौन-कौन से मटेरियल, कौन से कौन से पदार्थ, धातु पाई जाती हैं, धातु अधातु पाई जाती हैं, तो वो सिलिका और एल्यूमिनियम होती है, इन्हें सियाल भी कहते हैं। दूसरी जिसे हमने मेंटल कहा था, बीच वाली जो लेयर थी मेंटल, ठीक है, लाल वाली, तो उसे हम सीमा भी कहते हैं। सीमा क्यों कहेंगे? क्योंकि इस परत में सिलिका और मैग्नीशियम पाया जाता है, तो सिलिकॉन का सी एस आई और मैग्नीशियम का एम ए, तो सीमा बन गया, ठीक है। इस परत की चट्टानों में बेसाल्ट और ग्रेबो की अधिकता पाई जाती है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है। उसके बाद देखते हैं निफे। तो निफे तीसरी जो स्वेज ने तीसरी लेयर को कहा, यानी जो इनर कोर है, और इनर कोर सॉरी दोनों कोर ही हैं, इनर कोर और आउटर कोर दोनों को मिला के उसने कहा इस परत में निकिल और आयरन होता है। इस परत के कारण पृथ्वी की चुंबकीय शक्ति मैग्नेटिक पावर होती है। और खास बात यह है कि जो इनर कोर होती है, इनर कोर के अंदर निकिल और आयरन पिघली हुई अवस्था में होता है, ठीक है। <clears throat> निफे कहते हैं इसे, इनर कोर को, ठीक है, आउटर कोर को नहीं, इनर कोर जो है निफे कहलाती है। तो इस परत में निकेल और आयरन होता है, पिघली हुई अवस्था में मोल्टन, मोल्टन फॉर्म में होता है, और इसी के कारण जो है मैग्नेटिक पावर पृथ्वी की है, चुंबकीय शक्ति जो है वो इसी के कारण होती है। इसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। तो आप देखिए कि किस तरह से पृथ्वी हम पर हम हैं, यानी हम जिस पृथ्वी पर रह रहे हैं उसके बीच में जो एरिया है वो एक बॉल के आकार का है, और उस बॉल में क्या है, कुछ ठोस नहीं है, उसमें पिघला हुआ लावा है, पिघला हुआ आयरन है, पिघला हुआ निकल है, ठीक है। तो किस तरीके से पृथ्वी स्टैंड कर रही है, अपने आप में एक अजूबा है। तो फ्रेंड इसमें से क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे। अगर आपको वीडियो ये पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, आप फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे इसे फॉरवर्ड भी कर सकते हैं। चैनल से अगर आप अभी नहीं जुड़े हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम पूरा सामाजिक अध्ययन इसी तरीके से फिगर और इमेज चित्रों के द्वारा बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और एक महीने में हम आपकी बहुत बेहतरीन तैयारी करा देंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट topic के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, और वीडियो देखने के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद।